डॉक्टर शलप बंसल, रेडियोलोजिस्ट जो 20 वर्षों से हेल्थ केर में एक सुप्रसिद नाम है, जिन्हें देश्व विदेश में क्रॉस सेक्शनल इमेजरिंग करने का अनभव प्राप्त है. और अपने इसी अनभव और एक्सपेटीज के साथ डॉक्टर बंसल लेकर आएं है एक स्टेट अफ दियार्ट डाइगनोस्टिक सेंटर. पड़ों को मशीनों द्वारा उत्पन अत्यधिक शोर से होने वाले दिक्कतों, जैसे क्लॉस्ट्रफोबिया वो एंग्जाइटी को ध्यान में रखते हुए. हमने एक हाइटेक आउडियो विज्वल, MRI सिस्टम लगाया है. युवादल के बैनर तले बड़ी संच्चा में मेरे ट्विकास प्राधिकरण पहुँचे, युवाव ने प्राधिकरण की कारे प्रणाली को आएना दिखा दिया. युवाव ने कहा कि अवैद कच्ची कलोनी बना कर बिल्डर तो पैसा कमा कर निकल गए. फस्वो गए हैं जिन्होंने अपने गाड़े पसीने की कमाई से वहाँ प्लोट खरीदे अथ्वा मकान बनाये हैं. नागरीकों की आँख में धूल जोकने वाले इन बिल्डरों के खिलाफ प्राधिकरण ने कोई कारे वाई क्यो नहीं की. इसके अलावा जिन अभियंताओं के छेत्र में बड़े प्यमाने पर 366 कच्ची कालोनिया बन गई. उनके खिलाफ प्राधिकरण उपाध्यक्ष ने कोई कारे वाई क्यो नहीं की. प्राधिकरण के अभियंता के बिना कच्ची कालोनी बन ही नहीं सकती. अब कच्ची कॉलोनी बनाकर पैसा बटोर चुके बिल्डर खुले आम जनता के पैसे से एश लेते घूम रहे हैं इस दोरान MBA वाले चोड हैं जैसे नारे भी वहां सुनाई दिये युवाओ के इन जलते हुए सवालों का प्राधिकर उफाध्यक्ष अभिशेक पांडे को इस संतोष जनक जवाब नहीं दे पाए देखिए आज में इस तरह के से बड़े लगभा रख रहे हैं ऐसी इस तरह के वोटे कम से कम चैनल में चस्पा दिन हैं इस्ते लोग जाब लुगों और इन अवेट तरोनिया तक्षी को लोग ना जाबाए क्योंकि आनके को हाल आनमी सेहल आनमी एंडेकर को आता नहीं है ना सेहल ना कोई आन्मी जोट सक्स है आम आनमी गरी बातने की साथ नहीं पर देखने को रहे लिए अच्पी इसे सोड़े सब्सक्राइब लिए तो हमारे तुस्री आम बेदी की आपने की बड़ेगार अपने दिपारे में रहते हो लोग देखने के लिए जोजोंची को पुना आवे धवजिकर का रेस्पार के सामय जाई करने के नाम बोड़न के सारे नाम बेई कुरें अब इसे सब्सक्राइब भी आपके करने की योई तो मिलसी के सामय तो नहीं है अच्छी बात है कि आप लोग समारे सरुकार से जूपार दर्जी नेन जाई आए इस बारे में युवादल के राष्ट्रिय अध्याक्ष तरुन मलिक ने यह जारकारी मीडिया को दी वैद कलोनी किसे विकसित विकसित हुई और अब जब विकसित हो गई है लोगों का पैसा उन में इनवेस्ट हो गया है तो बुल्डोजर चल कहा रहा हूँ चैनल को गरीब आजमी के पैसे ओपर चल रहा है मैं आपके मान्द्यम से बात बिल्कुल साफ कहा देना चाहता हूँ कि MDA का बुल्डोजर गरीब आजमी के पैसे पर बज़ रहा है अवैद कलोनी के बिल्डर कलोनी बना के बेच के अपने विदेश निकल जाँ पैसा पीट के अपना एक तरफ आ हो जाँ MDA का बुल्डोजर साफ साफ गरीबों के उपर चल रहा है इसके अलावा आप आजाओ दूसरे परकरन पर यह जो अवैद कलोनिया बनी है इन पर कारवाई चल रही है लेकिन इनके जो अधिकारी है जिनके कारण से अवैद कलोनिया विक्सित हुई है उन पर कारवाई कब होगी लगातार वे ही नाम रिपीट होते आरे MDA ने 3.500 कलोनिया की सुची जारी करी है जिसमें लगातार हर कलोनिय के सामने कुछ नाम बार-बार रिपीट हुए यदि उन पर पहले ही कारवाई हो गई होती तो यह लिश्ट 3.500 के पार ना जाती इसके अलावा कासिराम कलोनिया में MDA की कलोनिया बसाई हुई है 2010 में फ्लैट आवंटित किये गए थे जिसमें जाज अजन्सियों ने पात्र और अपात्रता की पूरी जाज करी थी जिसके बावजूद भी सारे फ्लैट अपात्र लोगा को दिये गए अधिकारियों की साट गार्ट से सारे फ्लैट अधिकारियों ने अपने रिष्टदारों के नाम पर दे दिये और जो जरूरत मंद हैं जो गरीब आदमी वास्तविक्ता के गरीब आदमी हैं वह आजमा किराये पर रहने को मजबूर है उनका समान MDA के दुआरा फैका जा रहा हर इस्टिती में इस खाबर में फिल हाल इतना ही आप देखते रहें फास्ट बाइड डर्टी झाल झाल